असलाम अलेकूं आज हम बना रहे हैं एक मतन बिर्यानी यह कानपुर की बहुत दी फेमास चमन गंज की चेटपटी बिर्यानी इसको सब किया है मैंने लाल चटनी के साथ इस चटनी की रेसिवी भी चैनरी पर एविलिबिल है इसको बनाएंगे हम प्रेशर कूकर में और के साथ बनके तैयार हुती है और नाहीं तले में जली और नाहीं इसका दाना عمற उपक हुआ है तो इसको प्रेशर कूकर में बनाते हैं सबसे पहले मसाला त्यार कर लेती हैं इसके लिए मैं रेफ्टी 25 ग्रीषा म्रका 26 minutes तोड़ी सी काली मिर्चली है और आदा चमच सावोधन्या लिया है आधा टुकरा नट्पेक कर लिया है दालचीनी लिया है और थोड़ी सी हमें जाय फली है तो इन सभी मसालों को हम एक तबेबर प्राय रोस्त कर लेते हैं सिर्फ एक मिट के लिए मीडियम फ्लेंपर और इन तो उसके लिए थोड़े से ही खड़े मसाले लिये हैं जीरा लॉंक हरी लाइजी दाल जीनी जाविक लिया दू देजवार के पकते इन सब को हमने कुकिंग वाइल में फ्राइब कर लिया है कि कुकिंग वाइल हमने 100 फैमल लिया है इसमें सबसे पहले हम दूलावा गोष्ट दालेंगे और उसको फ्राइए करेंगे जिन्जर गालिक दालेंगे यकसे दो चनमाच्छ और अत्रक पेस्ट के साथ अगेश्ट करेंगे कि दो मिनट फाय करने के बाद जो हमने पॉर्डर तयार करा था मसारा तयार करा था उसकी हाफ क्वांटिटी इस टाइम यहां डाल देंगे और अपने टेस्ट के हिसाब से यहां अमक डाल देंगे इन सब को हम मिक्स कर लेंगे मैंने तो लार साइज की अंयन को सिलाइश करके इस्ट कर लिया था तो यही हम यहां डाल देंगे लेकिन अधी अधी हमने आगे यूज करना है लेयरिंग में इन शब को हई फ्रेम पर भून लेइंगे संब आब इसको पर भूरेंगे तो यहां पर इसमें 100 ग्राम क अस्तमाल कर आया लुथ सब पर भूनेगे जब तक पान पानी हो कहता। बने यहां पर 250 ml एक बड़ा मग पानी का डाल दिया है। अब बस इसको मिक्स करके अब हम इसे प्रेशर कोक करते हैं तो हमें यहाँ पर जो मीट को 90% तक कोक करना है अब हम चावल करने के लिए रखते हैं तो सबसे पहले बड़े बरतन में हम पानी गरम करेंगे उसमें कुछ खड़े गरम मसाली और हरी मिर्चर डालेंगी 5-6 और न पानी ड्वेन हो जाएगा तो नमक हमें यहाँ जादा आट करना होता है जब पानी में अच्छी तरह से बॉइल आ जाएगा तब हम इसमें एक घंटे भीगे हुए चावल डालेंगे मैंने यहाँ पर सेला चावल करा है आपको इस अभी बिर्यानी वाला अच्छा चावल मैंने यहाँ पर 750 गाम चावल लिये हैं तो चावल डालकर इनको कोक करेंगे हाई फ्लेम पर इधर हमारी यखनी तयार हो गई है अब हम इसको चैक कर लेते हैं तो यहाँ पर जो पीसीज है उसमें थूड़ी से गुंजाईश रहने चाहिए यानि हमें 90% तक कोक करना है क्य करने है तो चावलों को हमने पानी से अलग कर लिया है अब यह यखनी है जिसका के हमने रोगन अलग कर लिया था तो प्रेशर कुकर में पहले से हमने यखनी रखी है उसके उपर एक लियर चावल की लगाएंगे और जो हमने मसाला तयार करा था उसमें यह मसाला डालेंगे फ्राई करी भी प्यास जालेंगे और जादा सी हरी मुर्शे डालेंगे फिर एक लेयर उपर से चावल की लगाएंगे तो इसी तरह से आप चावल की एक दो लेयर लगाएं और मसारा डालें यह वही रोगन है जो हमने यखनी के लिए लिया था यह बिल्कुल भी एक्स्रा न सीटेल के बारण फिर फिल्म को बंद कर देंगे और घंडा होने देंगे जब अच्छी तरह से ठंडा हो जाए आग में इसको 3D को खोलेंगे जर्यारा विश्राने में बहात हो गलारा पने पर में बना सकते हैं उम्मीड करती हूं कि यह मटन की बिर्यानी आप सभी को पसंद आई होगी, बिल्कुल इसी तरह से आप इसको किसी भी मीट के साथ बना सकते हैं, बहुत ही फ्लेवरफुल यह बिर्यानी बनकर तयार हुई थी, और यह बनाना भी बहुत ही आसान है, इसे हरकोई इसली बना सकता है, प्रेशर कोकर म बिल्कुल इसी स्टेप को फॉलो करके और इसके साथ साथ मेरी इस चैनल पर बहुत सारी रेसिपी अवेलेबिल हैं, बिर्यानी की, पुलाओ की, ताहरी की, उन सब को भी प्लीज ट्राय करिए, आई होब कि यह रेसिपी पसंद आई होगी, दौाओं में आद रखिए, मिल